दत्ता त्रेयाय विभ्महे अत्रिपुत्राय धिमही तंड़त्ता प्रचोदयात। इस दुनिया में जी नहीं सकता आडमी सिधासादा। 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 यह क्या वीरू। तुम हमेशा मुझे पैसे दे की निकाल देते हो। तु चाहती है के तुसे शादी कर लू। घर में रख लू तुझे। अरे साले सेटियों ने बच्पन में ही सिखा दिया था। कि हर चीज को पैसे से तो लो। चाहे शराब हो या शवाब हो। तुझे अगर खात पतरस काकर उसे खाना छोड़ दे। दुभू का नमर जाए। मुझे बचालो भईया। मुझे बचालो शैतान से। मुझे बचालो शैतान से। मुझे बचालो शैतान से। अरी ये क्या बचाएगा तुझे। इस दुनिया में एक भी ऐसा मर्द नहीं जो तुझे मुझे से बचा सके। अबे जाता है कि नहीं। क्या नम है तेरा। बादल की गरज और बिजली की चमक मेरा पता पता रहे है। सुनाए नहीं देता क्या। मैंने तुझे तेरा नाम और पता पूछा है। अपनी तारीफ करने के लिए नहीं कहा। लगता है साले शैर में नया है। मेरू का नाम यहां के बच्चे-बच्चे की जबान पर है। और तेरा अता पता मैं अभी पूछने ताम। सुग्चे मैं हिए हता ही थहाओकैं! कुछ वाली वॉड़ाayं! झाल! वढ हाहा भी हो। बबचले, आप इंसार नहीं भगवान है में डौक किसी भगवान को नहीं मानता भगवान मेरे लिए पथर का टुकुडा है और कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं मेरे लिए भगवान मैं गम हूँ वर्मान नहीं, पथर हूँ इनसान नहीं मैं गम हूँ वर्मान नहीं, पथर हूँ इनसान नहीं हाजी हाँ ये चच है मुझको, फूलों की पहचान नहीं मैंने फूल बहुत कम देखे, काते बहुत जिया इसलिए मैं बन गया, वीरू से वीरू दादा, वीरू दादा इस दुनिया में ये नहीं सकता, आदमी सिधा सादा इसलिए काते ये इसलिए हाँ उह नहीं यह आज । हुआ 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 मेरे कन्ये जक्कुए जब तक इस जग में पाप का राज है तक तक जगराज है जगराज क्या चाहिए जो मुझे चाहिए मेरा मूग नहीं है फिलाल मुझे तेरा दो क्रोर का सोना चाहिए सोना चाहिए लेकिन ये सोना तो सोबराज का है जब तक जगराज है तक तक कोई गोबराज नहीं है मेरे कन्ये जन्कु है यह वह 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 यह सारा सोना गुडावन नंबर छे में पचादो क्या हमारा दो करोड का सोना लूट लिया गया किस ने लूटा हमारा सोना जगराज ने वह अंडर वर्ल का एक बेहत खतरनाक आदमी है जानता हूं हमारा सोना उससे कैसे वापस मिलेगा जगराज से सोना वापस लेना शेर के जबने से उसका मास चीनने के बराबर है इसका इलाज इसका इलाज है सिर्फ वीरू वीरू को अगर उसका मूं मांगा कमिशन दे दिया जाए तो वह आपका माल लोहे की दिवाने तोड़ कर भी ला सकता है ताइम इस ओवर असलाम अलेकुम वंदे को इबराहीम घड़याली कहते हैं क्या ये तुम अपने जगराज सेट की फोटो देख रहे हो इसमें जनम दिन की जगापर जनम की तारीख लिखे लिए क्या पनमरं दिन की जगापर मौत की तारीख लिखनी बाकियो वाओ मात की तारिक तो तेरी हम लिखेंगे लोग के जियो मेरे बास क्या परफेक्ट टाइम पर एंट्री मारे लिए वरना आप उनका तो फैक अप हो गया होता फैक अप तो इन सालों का होगा अगर उन्हों शोबराज का सोना ले जाने से मुझे रोका तूटे हाथ पैर लेकर ये अपनी बीवियों के पैरों में गिरेंगे आपूँ आपके पाऀमन्हों का सिर्ण भींल था आपूँज्र अभर्म मेरे लिए वर्मियों करता था फैसे मुझे सबस्काल का ईंट्वें अवा गिए शूबराभी प्या ओसका पाता प्यान्नि में वर भवान्ण प्र्वाराभ क्वल ओूटे हुआदिन्टी बाद गग कि और झाभ हो लोजिजजजट गखिटेंग से उड़िव देरе कर दोला कर दो किया झाए लाति अखनी शी घख खने है किया राोगशान पूनी, किया पूनी ठाए 7 azह Property कि और भी एम ए। पता सुना कहा है पताता हूँ उदर और है और कुछ नहीं ये है इनके सरदार थू की तस्वीर जेंटलमेन अभी थोड़ी देर में मेरे आदमी गोडाउन से सोना यानि की गोविर लेकर आते होंगे साथे के मताबिक हम भी अपना रुपया लेकर आ गए है गोड बस सिरफ दो सेकंड का इंतिजार उसके बाद जी भर कर दो क्रोड रुपय के सोने का दीदार यह सब के चेरे पे चाइना का मैप क्यों बना हुआ है है? यह मेरी तसवीर काई से लेकर आए हमारी हालत वीरु ने बनाई वो हमारा सोना भी लूट करने गया वीरु? और यह तसवीर उस ही ने आपके लिए भेजिया और साथ में ये भी कहा है कि आपके मरने के बाद यह तसवीर आपके ड्राइंगनों की शोबा बढ़ाएगी नहीं बोस उन्हें बाव कर दो नहीं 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 पेशर्मो बांदो तुम लोगों की वज़े से मेरा दो क्रोर का नुक्सान हो गया अच्छा तो हम चलते हैं मिस्टर जगराज आपको दो करोर के सोने का जो कुछ करना है करते रहिए गो जब तक इस जग में पाप का राज है तब तक जगराज है पाप की दुनिया में जगराज के बारे में कहा जाता है कि पाप जगराज से ही शुरू होता है और जगराज पर ही आकर खत्म होता है वीरू ने हमसे दुश्मनी मौल लेकर अपने जिन्दगी को बहुत छोटा बना लिया है मरने वाली इस जगह पर वीरू की मौत की तारीख हम लिखेंगे और वो भी उसी के खून से है यू और मैसेव स्टूपर्ड विल यू आर डॉ वीरू सहब दो करोड का सोना देखकर भी तुमारी नियत नहीं बदली हम काला धंदा करने वालों का साथ जरूर देते हैं लेकिन हमारा दिल काला नहीं है बहुत खूब बहुत खूब तो ये रहा तुमारा दो करोड का बीस परसेंट कमेशन ये गाड़ी तक छोड़ दो और आप मैं किसी दूसरे से नहीं मिलूगा समयगे जाओ चोबराज साब हमारा बहुत जबान का बहुत पक्का है क्या रहे नकदू नकद नारेंच जी क्या क्या नाम रख छोड़ें इस दुनिया वालों ने थे तुझे हासिल करने के लिए मैं जलती सडती सडकों पर नंगे पैर भागा हूं जब पेट की भूग बरदाश्ट नहीं हुए और मैं हाथ पैसे के लिए उठ्थे करें तो इन साहुकारों ने इन पैसे वालों ने अपने भूटों के तले मेरे हाथ रांतीijah अध्जी इस करें मैं नोगा तुझा आगा रखुगा कि मरेगा जब तुझे सास नहीइगा जब तुझे पतल से युटा़ए कि तब सास नहीइगा तब तुझे हुए। झाल झाल रात के बारा बजे जब कही दिल लगे जले आना मेरे पास या मुझे बुला लेना चले हो मेरे पास या मुझे बुला लेना माक के बारा बजे जब कही दिल लगे जब कही दिल लगे जले दिल के अलगर रहता है, लेकिल खोया रहता है, दिल के अलगर रहता है, लेकिल खोया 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 र मेरे पाच्चा मजी बुला लेना राचे बारा पजे जगादा जब कहीं दिल लगे चनम मेरे बारा पना याद ए करो याद एकर लो तो हमेक दवार लेकन लो याद एकर एकर लो वाद एकर लो करदो तम्हारे आएगा मेरा नाम पता, मेरा नाम पता लिख ले फुराब के बारा पजे आदरा खाद सब्सक्राइब चले आना मेरे बाचा मुझे बुणा लेना चाले उना मेरे बाचा जोजे बुना लेना लापके बालावाजे आँ जापके दिनना लेके आँ कर दोजेरा लेके दोजेशा लेके ewाजा है कर दोजेरा लेके बंग रच्तिन हाशेक स्ब्सक्रास chi मैंने तुमारे सीने में आग कहीं रख छोड़ी है जिन से उठे गा दुआ, दिर वक्त अब धोड़ी है चले आना मेरे पाश्या मुझे बना लेना जब कहीं दिल लगे चले आना मेरे माश्या मुझे बना लेना जब कहीं दिल लगे जब कहीं दिल लगे कि अजय और लौटा कोई दूए मोदागव धराउदार Works जए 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 जुए गाला लग गहरी जए रुपगरे लिएमग गाला लगाई खराई जुए जए जए खराई सफारी मैं वहरा में फाला गाला लालाई खराई एरा लगया लग़ा हुए टाराई लग, वहरा टो है आपको बताता हूं इस्पेक्टर साहब आप क्यों तत्लीफ कर रहे हैं मिस्टर शारदेव इस्पेक्टर साब बात ऐसी है कि ये लोग शराप पी कर आपस में ही लड़ रहे थे इन सब सालों का अंदेर कर दो पस चल दिये मारपीट का जवाब तो मारपीट से दे देते हो गोलियों का जवाब गोलियों से दे देते हो लेकिन मेरे प्यार का जवाब आज तक तुमने कभी प्यार से नहीं दिया प्यार, प्यार का मतलब मेरे लिए सर्फ जिस्मानी भूख है, जिस दिन मिटाना चाहो, चलिए आना. क्यों, मिल गया प्यार का जवाब प्यार से? देखिए, मिस्टर शाहदेव, मैं आपके हुटेल में एक दांसर हूँ, सिर्फ एक दांसर, और आपको मेरे पर्सनल मामलों में बोलने का कोई हक नहीं. लेकिन ये बताओ कि तुमने उसे पुलिस से क्यों बचाया? उसको बचाने की दो वजाए हैं. एक, अगर तुम पुलीस के सामने उसका नाम बता देते, तो वो तुम्हें वहीं गोली मार देता. दो, उसका नाम वीरू है. जुर्म की दुनिया में उसे खत्रों का खिलाडी कहा जाता है. और तुम्हारे बड़े भाई महादेव को अपने खतरनाक मिशन के लिए जिस आदमी की जरूरत है, वो काम सिर्फ यही खिलाडी कर सकता है. ओ, यह बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई, फिर तो तुम उस पर और डोरे डालो, उसे और पटाने की कोशिश करो. और यह वो हाइ यह बड़ात कोश् करो जो है। और हुआत अवणा यावणा कोश्प आर यूना हुआत, हुआत, हुआतए, हुआत, हुआत, हुआत हुआत שि और कि तुमने वह बाताभी हुआत अव् Dip画तtschaft। और पिस और व्हावा रखिका हुआ जबाए एपका ने लड़ा भावा हुआ भाव का प्हाव का, अबाव का, अबार मा शुं मुना का भाव हुआ। आतिश बनकर पांच साल से मुझे जला रहा है, सोता हूँ तो बिस्तर अंगारा बन जाता है, सांसे लेता हूँ तो हवाएं चिंगारियां बनकर मेरे सीने में उतर जाती है, मेरा इंतकाम एक लावा बन चुका है भाईया, जिसे ठंडा करने के लिए मैं हर रोज एक जानवर इस भूके जीते के सामने डालता हूँ, जब तक आपका कातिल जिन्दा है, मैं एक पल भी चैन से नहीं बैख सकता, बहादे, हम दोनों बाईयों के सीने की चिंगारियां अब बहुत जल ठंडी होने वाली हैं, वो कैसे? बहुत दिनों से हमें अपने मिश्न के लिए जिस बहादूर आदमी की जरूरत ही, वो आज मिल गया, कौन है वो? उसका नाम वीरू है, और वो पैसों के लिए कुछ भी कर सकता है, काम खतरनाक है, तो मेरी यकीन है को वो कर पाएगा? उसके बारे में मशूर है, कि वो अपने सर में आग, जिसमें तैजाब, और बाहों में बारूत लिए घूम रहा है, गूट, वेरी गूट, इसका मतलब है, बहुत जल्द हम इस खुंखार चीते की भूख, अपने दुश्मन के गोश्च से मिटाएंगे, साधेव, वीरू के बारे में मुझे और भी जान करें चाहिए, मुझे जाएंगे, साधेव, भी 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 जाए एक मगर हाँ कभी कभी अन होने से बाती आत्म आत्म पर आए हसने का किया इरादा इसलिए मैं बन गया वीरू से विर्दादा दूने ही जो करता आत्म आत्म आत्मThen से डाए हसान किर दूने से पने गया वीरू से प्ताड़ करने का किर वीर ठेक प्र तर सक्रादव बादो किर आत्म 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 SiBagika है है, है है चैनल कर थूब बाहाँ दो आधक है है है, है है, है यार उस नहींद नगाना है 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 यार उस नील परी को तो देखो उसकी सेंडल कितनी खुबसूरत है उतारू अरे मेरे को तो उसकी स्लेक्स पसंद है यूँ इन नवालियां की तरफ ना देखनी की ज़रूरत है और ना इनसे बात करने की चलो नाश्ता करते हैं दोस्तों जो हमारे ग्रुप की बेज़ती करता है उसके साथ हम लोग क्या करते है जानते हो ना करते हैं बहुत अच्छा है लड़का लड़की जब एक दूसरे का जूटा ड्रंक पीते हैं तभी उनकी महबत का पता चलता है इसलिए तुम मेरा ये जूटा ड्रंक पीलो और इन सब को बता दो के तुम्हें मुझसे अभी-अभी महबत हुई है कॉमारे खांदान में आज तक किसी ने लड़की का थपड नहीं खाया बिड़े गाल पर लगे हुए थपड के निशान भले ही दो दिन में मिट जाए लेकिन दिल पर लगे हुए निशानों को तब तक नहीं मिटाना जब तक तुम बदला न ले लो आप अपने हाथों से बेटे को खराब कर रहे हैं नहीं नहीं इसे खराब करना नहीं जिन्दगी के उसूल सिखाना कहते है हम चाहते हैं कि आमीद दुनिया को बताए कि हम उस गैस के व्यापारी है जिसकी वज़े से घरों में खाना बनता है लेकिन वक्त आने पर उसी गैस से हम घर को जलाकर राग भी कर सकते हैं हम खाना ब लादी कर सकते हैं तो नहीं हम जहीं है अजसित श्रयों में हम तो रुआ आपना रहाँ और लुआ अ जहीं हम पर दूआता है तुम अपने आप को समझती क्या हूँ हाँ मेरा जोरदार थपड़ खाकर भी तुम्हे पता नहीं चला बहतर होगा तुम सब चले जो यहां से मैं तुम जेसे लफंगे से बात तक करना नहीं चाहती इन्हें अभी तक मुझे पैचाना नहीं है छोड़ दो मिरा हाथ कल तो मैंने तुझे शराफत से छोड़ दिया था लेकिन आज आज तुझे नहीं छोड़ूँगा बांदा पुलिस्टेशन तुम्हारा मारा हुआ थपड़ अभी भी मेरे काल पर चल रहा है अब यह जलन उ मैं इस शहर के इजदार और सबसे बड़े रईस सेट को लानन का इकलोता बेदा हूँ आज तक जो चाहा है उसे हासिल किया है आज कमांड केस फास्ट मैं मर जाओंगी लेकिन तुम्हारे से कई पूरी नहीं होने दूगी लगता है अब मुझे फुजी तुमारे होटो को चोंकर ये चलान ठंडी करने होगी तुम मुझे अंदर बंद करके बहुत बाड़ी भूल कर रहे हैं इस्पेक्टर तुम नहीं जानते के मैं सेट गुलानन का बेटा हूँ शड़ाप बाप की धंकी देता है अब तो बेटा रेप का ऐसा केस बनाऊंगा कि साथ साल के लिए सीधा अंदर जाएगा समझेए साथ साल तो बहुत बड़ी बात है इस्पेक्टर तुम मुझे साथ घंटे के लिए अंदर नहीं रख सकते शड़ाप लेखा बेटी तुम चिंदा मत करो तुम एक कंप्लेंट लिखकर दे दो कि इसने तुम्हारा रेप करने के कोशिश की यह सब बेकसूर इन्होंने मेरे साथ कोई गंदा बरताव नहीं किया इसलिए इन्हें छोड़ दिया जाए यह क्या बेटी आगे कुछ मत पूछिए यह तुमने क्या किया रेखा मैंने जो कुछ भी किया ठीक किया दूसरों की इज़त और श्राफ़त से खेलना इन रईजादों का शौख है हमारा नहीं बाप की कमाई पर पलने वाले घर में बैटकर मुफ्त की रोटियां तोड़ते हैं लड़कियों को छेड़ते हैं इनकी पैच्छानी क्या है और वैसे भी इनकी जिन्दगी का कोई मकसल नहीं समझोता डरपोक और मरे हुए लोग चाहते हैं हम नहीं क्यों बीरू दादा की दहशत से जगराज के इलाके की जमीन कापने लगी कैसे एट बीरू बाया ठूक दो गुस्ते को और थाम लो दोस्ती का हाथ अरे उस साले का कोई भरोसा है कब आंके बदल ले वो सांप है सांप अजी वाग गरंटी मैं लेता हूँ कोई गरबढ़नी होगी और सुनो समझोते की जगा अपनी मर जी की बता दो जगा की कोई प्रॉब्लम नहीं है जुमानी सेट समझोते की जगा शेरों का जंगल हो चाहे मगरमच्छों का समंदन बॉस को या बॉस के चम्चे को कोई फरक नहीं होता है आउच्छ क्या हुआ दुखता है क्या मेरे कान के जुमके परे आउच्छ आहे न जब तक इस जग में पाप का राज है तब तक जग राज है विरू तुमने बिल्कुल सही कहा था कि मैं एक सांप हूँ सांप के दांट भले तोड़ लो लेकिन वो फूंकाना कभी नहीं भूलता और फिर बदकिस्मिती से मेरे तो जरीले दांट अभी तक बाती हैं इस बा एसा ड्सउंगा एसा ड्सउंगा कि मरते वक्त मुझे पानी का लव्ज निकालना आए हाइ हाइ बड़ा मुश्किल हो जाएगा मेरे कन्ने चकु है नहीं नहीं पिस्टिल है कैसा लगा मेरा समझ होता है हाई अल्ला सबकी पिलोटों को नीचे से पिस्टॉल निकल रहे हैं मेरी निगोडी पलेट को नीचे क्या है देखूं हाई री निगोडी लोगा वीरू का स्वागत पिस्टॉल से करते है और वीरू लोगोंका स्वागत फूलों से करता है अरै बस क्यों न अरे इस डाप अरे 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 रोगोला जी प्लीज जग्राज के चम्चो एक बात सुन लो इस जगा के कोने कोने में मैंने बंब लगाय रखे किसीने जरा भी शरारत की तो बटन दबाऊंगा और वो वहीं धेर हो जाएगा सेंपल देखना चाहते हो तो देख लो क्यो रे जग्राज के लिए बुलाया था कागज पेंसल नहीं रखा तुने खैर दस्थखत तो करना ही पड़ेंगे यह ठीक है आज के बाद आईने में जब भी तुम अपना थोबड़ा देखोगे तो हमारे यह दस्थखत तुम्हे आज के इस फूलों भरे समझोते की याद दिलाएंगे आओ मुचे नहीं जाला मुचे अज़े अदिला है वह अजगागान। वह राण। हॉग रहल क्योंतो कि अ को परुब औरल परस्ट भॉछ क्योंतो रहा हुआ रहा हुआ बाल खब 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 में एड़ कर भी खब खब है को कि और उड़ में नूत स्वार फे में जड़ करकी स देखा लगता है पिछली बातों से तुमने सबख नहीं सिखा। तुम मुझे घलत समझ रही हो। हर जगा मेरा पीछा कर रहे हो और कह रहे हो कि मैं तुम्हें घलत समझ नहीं हूँ। तुमीने कहा था कि पाप कमाई पर जीने वाले लोगों की कोई पैचान नहीं होती है। इसलिए मैं खुद मैंनत करके अपनी पैचान बनाना चाहता हूँ। तो मेरा पीछा करके पैचान बनाई जा रही है। मैं तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा हूं। ये restaurant, ये petrol pump, ये stores, सब कुछ हमारे है, मैं तो यहां सिर्फ काम कर रहा हूँ. बड़े आय काम करने वाले. मैंने घर में बैटकर मुफ्त की रोटिया तोड़ना बन कर दिया है, इन हाथों ने माहिनत करना सीख लिया है, चानती हो क्यों? क्यों कि मैं तुम्हें चाहने लगा हूँ, तुमसे प्यार करने लगा हूँ, तुमसे मौबत करने लगा हूँ. I love you! I love you! I love you! Understand? तुमस माëं तुमसान तुमसान ने तुमसानssä राला, ने उत मना बना बना उत्त करने, तुमसान तुमसान राओा हूँ, तुमसान तुमसान राओा हूँ, तुमसान ने छिया Research linguistic issues is accurate. Bye! दिदी, तुम मुझसे कितना प्यार करती हो, यहां तक कि मुझे डॉक्टर बनाने के लिए होटलों में नाश्ती गाती तक हो. मामी डाडी का सपना था कि मैं डॉक्टर बनू, मगर ऐसा नहीं हो सका. मैं तुझे डॉक्टर बनाकर उनका सपना पूरा करना चाहती हूँ. लेकिन दिदी, इसके लिए बहुत पैसों की जरूरत पड़ती है, यहां तक कि डॉनेशन भी. तुझे डॉक्टर बनाने के लिए कितने ही पैसों की जरूरत क्यों ना पड़े, मैं लाओंगी. चाहिए इसके लिए मुझे तक्तीर के हाथों का मोहरा ही क्यों ना बनना पड़े. वीरू रुपय के लिए काम जरूर करता है, लेकिन रुपया उसकी कमजोरी नहीं है. जहां रुपया काम ना दे, वहां किसी और हत्यार का इस्तिमाल करना चाहिए. और दुनिया में औरत से बड़ा प्याद कोई नहीं. ये लोग अडवास, तुम्हें हर हालत में वीरू को इस मिशन के लिए तैयार करना है. कहते हैं, औरत के हुसन का निशाना कभी खाली नहीं जाता. कहते हैं, औरत के लुक में वीरू करना है, ये झाला चाहिए. कRIजस्तिमाम हुस्छन का इस्तिमाल करना है, ये जे दोगए. किस्तिमाल करना है, ती नहीं एस्तिमाली खाला हुआ. कभी इजय मुड़ जाता हूँ मैं भव रहूं सब कलियों चा रस्टी के उड़ जाता हूँ ना मैं पत्में काता हूँ ना करता हूँ कोई वादा इसलिए मैं बन गया वीरू से विरुदादा जब तक इस जग में पाप का राज है तब तक जग राज है वीरू का लगाया हुआ मेरे चेरे पे ये घाव जवाला मुखी की तरह मेरे पूरे शडीर में दहक राए जगराज सेथ मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ जो काम लंबी लंबी तलवारे नहीं कर सकती वही काम कभी कभी एक छोटा सा दिमाग कर सकता है मैं चाहता हूँ कि कानून की धार से वीरू की नबस कालती जाए मेरा नाम है इंस्पेक्टर दिवाकर जो पहुचाता है बड़े घर फिर भी आप बताईए कि वीरू की नस मैं ब्लेड से किस तरह कटूं मुझे खबर मिली है कि वीरू इस वक्त अपने घर में एक कैब्रे डांसर के साथ मौजूद है मैं चाहता हूँ कि तुम उस कैब्रे डांसर को धंदा करने के इल्जाम में गिफ्तार कर लो जायर बात है कि वीरू उससे बचाने की कोशिक करेगा और तुम एक पुलिस ऑफिसर होने के नाते ऐसे हालात पैदा कर देना कि वीरू तुम बड़ आकरमन करने की कोशिक करें और फिर तुमें उसे इच्चू गोली मारने का भाना मिल जाएगा और फिर कल के अकबारों की हेडलाइन ये होने चाहिए कि पुलिस मुठ भेड में एक खत्रना गुंडा वीरू मारा गया समझ गया ना समझ गया और ये तुम्हारे लिए है हट ये टोपि में ये क्या और शही है ये लो खुश तुमने ये रुपए फैंकर मेरे प्यार को एक बद्दी गाली दी है ये रुपए नहीं नश्तर है जो तुमने मेरे प्यार भरे दिल पर चलाए है प्यार? ये शब्द एक दफ़ा पहले भी तुम्हारे मुझ से सुन चुका हूँ क्लब में हम नहीं जानती इसका मतलब क्या है हमारे लिए तुम्हेम साहब ये हवस है जिसे मिटाने के लिए हम खुबसूरत से खुबसूरत जिसम खरीद लेते हैं औरत को सिर्फ एक जिसम समझने वाले मर्द तुमने कभी ये भी सोचा है कि उस जिसम के अंदर एक आत्मा भी रहती है आत्मा? मजबूरी के निलाम घर में आत्मा कोड़ियों के मोल बिकती है नोटों के बंडल देकर जिसम खुद मखुद बिक जाते हैं जमीर बिक जाते हैं खरीदार चाहिए और आज इन तमाम चीजों का सबसे बड़ा सौदागर मैं हूँ मैं सौदागर हाँ? मुझे तो तुम अपने ही इस सौदे बाजी में डूबे हुए एक व्यवपारी नजर आते हो मेरा जमीर और आत्मा तो दूर की बात है भूल जाओ के तुम कभी भी मेरा जिसम खरीच सकते हो हमारी सिंद्गी में आई हुए तुम पहली लड़की हो जिसने हमारी दिया ही बख्षिस को इस तरह गुस आखी से फ्ञेका है लगता है तुम़ारा समीर अभी सिंदा है लेकिन हमारा जमीर तो इस जमाने ने बच्पन में ही कुचल दिया था इतनी नफ्रत दे थे इस जमाने ने हमें हम जिन्दगी भारे से लुटाते रहें तो विशायद कभी खत्म न हो लगता है नफरत ते तुम्हारे शरीर में इतनी जादा जगे घेली है कि महबत के लिए जगा रही ही नहीं वरना इतना जरूर जानते कि जब कोई लड़की पहली बार अपने आपको एक मर्द को सोंगती है तो वो उससे सच्चा प्यार करती है लेकिन एक बात याद रखना भी रो महबत एक ऐसा अमरित होता है कि जिसकी एक बूंद भी अगर तुम्हारे जिसम में उतर जाए तो ये दुनिया तुम्हें सबसे ज़्यादा खुबसूरत नजर आएगी और उस दिन तुम पच्चता होगे कि तुम्हें अपनी जिंदगी का एक एक लमा युही बरबात कर दिया और तब तुम्हें मेरी याद आएगी इंस्पेक्टर दिवाकर जो पहुंचाता है बड़े घर तो हमें सही ख़बर मिली है कैसी ख़बर यही कि आजकल तुम होटलों में नाचने और गाने के साथ-साथ धंदा भी करती हो अरे हो इंस्पेक्टर जबान संभाल कर बात करना तुमीस की बात वो आदमी कर रहा है जो शहर में खुद बदनाम हो और वो भी उस लड़की के लिए जो होटल में बेहाय से नाचती और गाती है चाल मेरे साथ यह उन बाजारी लड़कियों में से नहीं है आधी रात को कोई बदनाम लड़की किसी बदनाम आदमी के घर से निकले उसका क्या मतलब है इसका मतलब वो नहीं होता जो तुम्हारा गंदा दिमाग सोच रहा है इसका मतलब तो पुलिस स्टेशन में मैं इस धंदे वाली से पूछूँगा इंस्पेक्टर दिवाकर पे हाँ उठता है अभी, प्राइब चाथ, प्राइब नहीं होता है हुआ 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 हुआ... दे रहें, मे, मेब बिख सोनो वरिस, वरिस... झाल झाल कैसे तब ये थापकी? आपने मेरी जान बचाई, स्किल बहुत बहुत शुक्रिया मैं ठीक हूँ शुकर है साइवाबका लीजी, चाय पीजे मैं काम से बाहर जा रहे हूँ दोपेर में आऊंगे और आपके लिए खाना बनाऊंगे ठीक है? ये रहा सिग्रेक का पैकिक, शेविंग का सामान मतारण, वो थे, अमित की वाशू क्या? रेखा, रेखा मेरे ले शॉपिंग कर रहे थी? कहां देखा उसे तुम लोगोंने, यार? एक घंटे से उसका अंततार मैं खुद कर रहा हूँ तेरे स्टोर में देखा, यार, मर्दों वाली चीजे खरीद रही थी मर्दों वाली चीजे? यार, अपनी तो कुछ समझ में नहीं आया यार, ऐसा तु नहीं की रेखा, तुमसे प्यार का नाटा कर रही हो? यार, दिल किसी और को दिया हो? एक बात कान खुल कुछ तुल दो, अगर दुबारा रेखा के बारे मैं जी गलत बात की न, तो मैं तुम दोनों को चांसे माड़ा हूँगा ये रहे आपके नए-नए कपड़े और ये दवाईया, ये फ्रूट्स और ये विस्की की बॉट्र उस रात आपने मुझे पुलिस से चुपाया, मेरे जिसम से खुद ही गोलिया निकाली, मेरी जान बचाई ये सब मेरे लिए लेकर आई हैं मैं आपका इहसान मंद हूँ लेकिन आप ये सब क्यों कर रहे हैं? आप तो जानती भी नहीं कि मैं कौन हूँ मैं जानना भी नहीं चाहती मैंने आपको इसलिए बचाया क्योंकि पुलिस से मुझे सक्त नफ्रत है और आप इन चीजों को जो इहसान कह रहे हैं ये क्या इतनी जोड़तों से हान बचा रहे हो सारी बिल्डिंग वालों के सामने तमाशा दिखाना चाहते हो क्या? आज मैं सारी बिल्डिंग कोई नहीं सारी दुनिया को तमाशा दिखाना चाहता हूँ कि तुम सिर्फ मुझ से और मैं सिर्फ तुम से प्यार करता हूँ रेखा, मैं बिजनस के सिलसले में डली जा रहा हूँ सोचता हूँ कि जाने से पहले तो मैं अपने ममी डड़ी से मिला दू मिलोगी ना अच्प दूफ चन्हाँ़ी से पांप पांपश से पहते अफ रूार्द व्ञाँ़ी नाच्प दॱफ झाले हूँ आप रहले हूँ मैंने तुम्हें दिल दिया, तुमने मुझे दिल दिया तुमसे कहो मैं, मुझे कहो तुम इस प्यार का शुक्रिया मैंने तुम्हें दिल दिया, तुमने मुझे दिल दिया मुझे कहो मैं, मुझे कहो तुम इस प्यार का शुक्रिया मैंने मिल दिल दिया तुमसे कहो मैं मुझे कहो तुमसे कहो तुमसे प्याल का शुक दिया सर पर उठा लो कसम, अब न जुटा होंगे हम, सर पर उठा लो कसम, हम न जुदा होंगे हम, एक दुसरे के दिल में रहेंगे, हम सो वरस कम से कम, लो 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 मेरी वाता किया, मैने तुही दिल दिया, तुम्ने मुझे दिल दिया, सर पर उठा किया, तुम्ने वाता किया, पर उतिल मेरी वाता किया, तुम्ने मुझे दिल दिल दुजे डिया, भी मोझे बिल दुदू आखे दिल दो में द्युदा आखे जो जो, क्योदिंदू, उतर लिखते warrant के विशा चिए लिए भी मैंने मुझे ह su trip, थंडी हवा जब चली दिल की लगी तब चली थंडी हवा जब चली तब चली मिच को पचा लो दिल में चुपा लो बरना में जर जाओंगी मैंने तुम्हें दिल दिया तुम्हें मुझे दिल दिया तुम्हें निर गया तुम्हें तुम्हें दिल दिया मुझे दिल दिया तुम्हें को पचा लो-टुम्हे को अदि promote तुम्हें को पारत सुपा लो बरना में जर वकफी दिल दिया स्क्षरो का स्क्राइस कें कितना छिलाओगी अदल खाऊ ओना तॆ अरे भाइया तुमने यो पी नहीं बड़ा चिला रहे तो की पूरी बॉटल पी जाओंगा लो देखा, बच्पन से ना मा की ममता मिली, ना बाप का लाड़ प्यार, ना बेहन भायों की महबत नसीब हुई इसलिए शायद एहसास नहीं हुआ कि रिष्टों की क्या वुक्त होती है, उनकी क्या एहमियत होती है आज तुमने इस बाद के अहसास दिला दिया, कि जिस औरत को मैं आज तक एक खेलोना समझ कर खेलता रहा, वो एक महान मां भी हो सकती है अंधा प्यार करने वाली बहन भी हो सकती है अंधा प्यार करने वाली बहन अपने भाई की बुरी लट को पूरा करने के लिए एक बोतल शराब की खातर अपने गले में पड़ा हुआ लॉकट तक बेश सकती है तुन्हे मेरी आत्मा को जिन जोड़ दिया है रेखा तेरी प्यार का ये कर्ज, शायद मैं कई जनम लेकर भी पूरा ना कर सकूँ लेकिन आज, मैं अपनी बेहन से इतना वादा करता हूँ कि मैं एक नेक इंसान बने के कोशिश करूँ यह रही आपकी नमस्तु, वा बेटे वा, तुम तो लड़की पसंद करने में अपने बाप की भी गुरु निकले, तैंक्यू दैड, जैडी ममी, ममी का है, अरे अपने बहु के लिए नेकलेस लाने बाजार गई है, बेटे, बहु मुझे पसंद आई, बहुत पसंद आई, डैडी, यू अख्रेट डैडी, अमीद बेटे, अपका फ्राइट का टाइम हो गया, हाँ बेटे, तुम एरपोर्ट के लिए निकलो, बेस्ट आफ लाक, आँ रेखा, एरपोर्ट जाते-जाते तुम्हे रास्ते में घर चो अभी आती होगी, प्यारी प्यारी बहु को देखकर, वो कितना खुश होगी, हाँ डैडी, यूर करेक्ट, देखा, मैं बहुत चल्दी टली से वापस आ जाऊंगा, अपना खैल रखना, बाई, बाई डैडी, बाई, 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 आओ, जिसमें शादी के बाद तुम और आमीत रहोगे खाली है ना जी आओ ये कपड़े रखने के आलमारिया खाली है ना जी आओ ये सोने के और हीरे के जेवरात रखने के बॉक्सिस है खाली है ना ये तिजोरी है नोटों के बंडल रखने की खाली है ना बात ये है कि कल ही ये सब सामान खाली किया गया है क्योंकि आमीत कह रहा था कि तुम एक बहुत बड़े करोरपती बाप की बेटी हो और जाहिर है कि शादी के बाद तुम डेर सारे जेवरात और सामान लेकर आओगी और उन सब चीजों को रखने के लिए जगे तो चाहिए ना इसलिए मैंने पहले से ही ये सब जगे खाली की है देखिए लगता है अम इतने आप से जूट कहा है मैं किसी करोड़ पती बाप की बेटी नहीं हूँ ओ आइसी फिर मेरे बेटे को हमेशा हमेशा के लिए भूल जाओ हम एक दूसर से प्यार करते हैं लेकिन मैं सिर्फ पैसों से प्यार करता हूँ और पैसा मुझ से खेरो एक बात और सुनती जाओ अगर तुमारी रगो में शरीप माबाप का खून है तो हमारी इस बातचीत की जिकर तुम आमित से नहीं करोगी देखा तुरे तुरे तु भाई को हक नहीं दिया कि मैं आके तेरी रिष्टी की बात करता तुम कहने कि दुरूरत नहीं तुरे आंसों बता रहे हैं कि इस घर में तेरा स्वागत कैसे हुआ है ये तेरी भाशा नहीं समझ सके आज इने मैं समझाऊंगा अपनी भाशा में ए कावना तुम कालिये सेट मेरा नाम वीरू है और मैं अपनी छोटी बेहन रेखा की शादी की बात तुम्हारे बेटे अमिद के साथ करने के लिए आया हूँ मगर मगर अगर आप रखिये अपनी जैम में देखिये देखा की शादी आपके बेटे अमिद से होगी नहीं तो अमिद की शादी नहीं होगी घबराये नहीं ये तो मैंने सिर्फ अपना इरादा बताया है आप बताये आपका इरादा क्या है पचास लाख रुपिया चाहिए पचास लाख तो क्या पचास लाख कम है पचास लाख आपके लिए ज्यादा होंगे मगर मेरी बहन की शादी के लिए बहुत कम है आप शादी की तारिक पक्के कीजिए पचास लाख आपको मिल जाएंगे मिल जाएंगे और मिलने में बहुत पर्क है पन्रा दिन के अंदर अगर मुझे पचास लाख रुपिया नहीं मिले तो इस घर के दरवाजे भूल जाईए भीकारी कही का इससे बड़ी गाली मैं भी तुझे दे सकता हूं सेट एक बास सुले जब तक पचास लाख तेरे मूँ पर नहीं दिमारूगा मैं रिख और अमित की शादी की बात नहीं करूगा इबहिन, क्यों होगा? किसने मारा तुझा? और ये रुपिया को ले गया? जगराज, बस जगराज अपने आदमियों के साथ आया था उसीने तमाम माल लूट कर ले गया जगराज दगराज आओ वेरो, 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 वेरो मुझे तुम्हारा ही इंतजार था सामने आप बुजदिल कहा चुपा रेका मेरा रुपिया? क्यों पांगलों की तरह चिला रहा है अरे तुम्हारा रुपिया बड़ी हिफाज़त के साथ तुम्हारे सामने तो पड़ा है आए रहा है रहा है रहा है रहा है अच्छा मेरे कन्ये चक्कु है बेवाकुक पहिंके यह जो खांच की दीवार है यह बुलेट पुरूफ है तेरी कोई भी गोली मेरी छाते तक नहीं पहुंच सकती चला जितना चलाना है कहां जा रहे हो वीरू छोड़ दो मुझे मैं उसे जान से माटा रहूंगा पागल हो गया हूं पागल ही हो गया हूं तुम नहीं जान तुसने मेरे सारे नोट छिला डाले मगर तुम तो कभी नोटों से प्यार नहीं क्या करते थे अब ही मुझे नोटों से कोई प्यार नहीं लेकिन आज एक बहन के लिए भाई को रुपाओं की जुरूरत थी हाई बहन हाँ भाई बहन पुलिस जब मेरा पीछा कर रही थी उस रात मैंने घर में पना ली जहां एक मासुम लड़की ने पुलिस से बचाने के लिए मा की तरह मुझे अपनी सीने में चुपा लिया एक बहन की तरह मेरी इतिमार दरी की मेरी शराब मेरी दवाओं के लिए उसने अपना लॉकट तक बेच डाला और आज जब उसकी शादी के लिए मुझे पचास लाग की ज़रूरत है मैं बेबस हूं इना अगर पचास लाग नहीं मिले उस बेचारिक शादी उस लड़के स पहाँसी फिर तुमारी बहन का क्या होगा उसकी शादी कौन करवाएगा वीरू अगर ये पचास लाग रुपए मैंने तुम्हें दिलवा दी तो लेकिन पचास लाग मुझे देगा कौन हम देंगे तुम्हें मगर पचास लाग नहीं साट लाग ऐसा कौन सा मिशन है जिसके लिए आप साट लाग खर्च करने के लिए तैयार हैं एक कैदी को जिल से बगा कर लाना है कोई दोस्त है नहीं वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है और हमने सौगंद खाई है कि अपने चीते की भूख उसके गोश्टे मिटाएंगे इस मिशन में कैदी पर काबू पाने के साथ साथ अपने आपको भी बचाना होगा क्योंकि इस मिशन पर भेजे गए पहले दो आदमी कुटों और गोलियों का शिकार हो चुके हैं जेल बहुती खतरनाक जगे पर है वहाँ पर पहुंचना तकरीबन नामुमकिन कौन से जेल है वह थामकपूर जेल में यह पहारी इलाका हल्दी घाटी कहलाता है थामकपूर जेल से 25 किलो मेटर दूर इस पहारी इलाके में कैदियों को खुदाई के काम के लिए लाया जाता है और हमारा कैदी भी यहां हर रोज आता है पहारी के जितने हिस्से में खुदाई का काम चल रहा है वो तमाम हिस्सा कांटेदार वायर फैन से घिरा हुआ है आदमी तो क्या मच्छर का भी वहां से गुजर कर जिन्दा वापिस आना ना मुमकिन फिलहाल दस लाख एडवांस चाही मुझे यह रहा दस लाख रुपे एडवांस और यह रहा हमारा दुश्मन चंदरकांथ पिता जी आपने मुझे मना किया था कि मैं आपको जेल में पत्र कभी ना लिखूं लेकिन जिन्दगी में जो खुशी मुझे हासिल हुई है उसे बताने से मैं आपको रुक नहीं पाई पिता जी एक बहुत बड़े घराने का लड़का मुझे प्यार करने लगा है और हम दुरों जल्दी ही शादी करने वाले हैं भगवान का करिश्मा देखिए उसने मेरे लिए एक फरिष्टे जैसा भाई भेज दिया उसका नाम है वीरू उसे मेरी शादी के उतनी ही चिंता है जितने एक सगे भाई को हो सकती है और वो इस वक्त मेरी शादी के लिए पचास लाक रुपे का इंतजाम करने गया है आप कि बेटी रेखा भगवान मैं समझता था कि तुम उससे रूट क्या है लेकिन तु अब भी मेरे साथ है मैंने आज तक तु से कुछ नहीं मांगा लेकिन आज मांग रहा हूँ वो फरिष्टा मेरी बेटी की शादी के लिए पचास लाक रुपे का इंतजाम करने गया है उसको उसके मकसद में काम्याब बनाना अग्ला तुमाः आजाँ ड्रुमाव था इंतब यदे खाम पयाना थरूफट ईव्पे की श्लाएं का अमैज्ट की श्लाएं की मांजाएं की दूबजी अालएं की श्लाएं की रहा हूँ है। अरे बना प्लीजा कि करुड़ चज़ है कहा हुआ पर कहा हुआ हा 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 कहा हा हा दादा, आज की रात बहुत ही मुद्बर्रिक रात है, वो देखो आस्मान पर रमजान का चान निकलाया है यानि अपसे तेरे रोजे और नमाज चुरू हाँ दादा, एक मुसल्मान के लिए रमजान से जादा और कोई मुबारक महिना नहीं इबहें, आल्ला मैं उसे क्या दौा माँगी? मेरी तो अल्ला ताला परवर्दिगार आलम से हमेशा एक दौा रही है घड़याली का दम जब भी निकले अपने यार की बाहों में निकले इस दुनिया में मेरे अपने सिर्फ दो ही तो हैं एक तुम, और दूसरी ये घड़ी, और जानते हो ददा, मेरे सासाथ मेरी ये घड़ी भी तुमसे बहत प्यार करती है देखना, जिस दिन मैं दम तोड़ूगा न, उस दिन तुमसे जुदा होने के गम, मेरी ये घड़ी भी मेरा साथ छोड़ देगी अच्छी बात इग्याकर मेरे साथ जा रहा है अच्छे काम के लिए जा रहे हैं बखवाज मत क्याकर ताइम इस ओवर उस्ताद मैं चलता हूँ सवेरे सहरी के लिए उठना है खुदा हाफिज खुदा हाफिज तुम यहाँ हाँ मैं मेरे मना करने के बावज़ों तुम यहाँ चली आई जानतीनी इस खतरना काम में तुम्हारी जान तुम्हारे लिए जान तो क्या अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तयार हो आज माकर देख लो तुम्हारे लो टुम्हारे लो रश्रो अजयार में चला करना रहाँ वाल कर फिल्वे बनके आए ना आओ मैं पूछो तू मुझसे बता क्या मैं खूब सूरत नहीं तुझे मेरी दरूरत नहीं क्या मैं खूब सूरत नहीं तुझे मेरी दरूरत नहीं बनके आए ना बैठ सामने जरा बनके आए ना बैठ सामने जरा क्या आए रुझे लुझे शुझे रूफ दरूरत नहीं बनके तुझे राओ नहीं विर राओ नहीं प्राओ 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 मैं हचके बच्छर को फूल बना लू, फूल बना लू मैं चुके, मैं चुके पानी में आग लगा लू, आग लगा लू तू है चीज क्या, तू है चीज क्या, आपैठ समने जर, मैं पूछो तू मुझसे बचा, क्या मैं भूब तू रख नहीं, तुझे मेरी जरूरत नहीं, क्या मैं भूब तूरत नहीं, तुझे मेरी जरूरत नहीं क्या मैं भालव तूरत नहीं, तुझे रिवद्र नहीं हर हर मेरा बदन उई मेरा बदन तूट गया फूल साई मेरा बदन हार गई करके मैं सारे जबन और करूं क्या और करूं क्या बनके आई ना आओ बैठ सामने जरा बनके आई ना बैठ सामने जरा मैं पूछो तू मझसे बापा क्या मैं हूब सूरत नहीं तुझे मेरी जरूरत नहीं क्या मैं पूब सूरत नहीं तुझे मेरी जरूरत नहीं तुझे मेरी जरूरत निगाहों का खेल है तुझे मेरी जरूरत निगाहों का खेल है मेरे लिए ये प्यार दिलों कामिल है जावे वफा जावे वफा बनके आई ना आओ बैठ सामने जरा आओ बनके आई ना बैठ सामने जरा मैं पूझो तु मुझे से बढ़ा क्या मेरी जरूरत नहीं तुझे मेरी जरूरत नहीं तुझे मेरी गरूरत नहीं ओम नमस्षिवाय नागेंद्रहारा यत्रलूप यनाय अमित, कब है जल्ली से? बस अभी अभी, अब जल्ली से बताओ, वो दिन मेरे डटी ने और क्या कहा तुमसे? मैरो, एक बात और सुनती जाओ, अगर तुमारी रगों में शरीफ माबाप का खून है, तो हमारी इस बातचीत का जिकर तुम आमित से नहीं करोगी क्या हूँ अलेक्षा? कुछ नहीं, तुम्हारे जाने के बाद उन्होंने मुझे सारा बंगला दिखाया, एक एक कमरा खोल कर दिखाया, और कहा कि तुम इस घर की होने वाली बहू हो मैंने दली से फोन करके डड़ी से बात की थी। उन्होंने बताया कि शादी की बात उन्होंने तुम्हारे भाई से की है। रेखा तुमने कभी बताया नहीं कि तुम्हारे भाई भी है। हाँ, जिन्दगी में कुछ रिष्टे अचानक बन जाते हैं। जैसे कि तुम, मेरी जिन्दगी मेचानक चलिया है. कब मिलाओगी मुझे अपने भाई से? कि उआ से कि पुर खो मुझे पान के कि अपने कि वाई बंगी मुझें इनतस्ति प्लीズि अपने इनका हुआगा इनका हुआगागा इनका हुआगा। कि अपने के तुम, खेपीम । बाली शाली वाजब आए और पटाली ठली वार कि रहार कि अजिए ग्रवार कि वार लोड़ोर कि उड़ी जडली बाली वार कि यॉ गे हो वाँड़ा!! आजर प्रॉद साब आजा है प्रुजर्ट कर यह साप खखकтовा गर्याली गर्याली, ये टेबलेट खाला, मदन में जहर नहीं भेलेगा मेरा रोजा टूट जाएगा मैं इफ्तियारी से पहले कुछ नहीं कह सकता बोस लेकिन तुम्हें बचाने के लिए ज़रूरी है मौत के डर से अगर रोजा तोड़ दूगा तो फिर खुदा को क्या मू दिखाऊंगा ख़ड़े आली, गोली तो निकाले होगी ना बस कुछ तेर और रुक जाओ दादा रोजा खोलने का वक्त बिल को करीब है इस गोली के साथ मेरी चंद सांसे रुकी है और मैं रोजा पूला करके मरना चाता हूँ मरने से पहले इस बात की खुशी है कि मैंने अपने यार को एक अच्छा इंसान बनते हुए देख लिया लेकिन एक हसरत दिल में रह गई जिस रेखा बेहन की शादी में पचास लाग का इंतजाम करने मेरा यार वीरू निकला है उस रेखा बेहन की शादी में मैं शरीक नहीं हो सकूगा रोजा इफ्तियारी का वख्त हो चुका है बास लगता है कहीं आसपास ही मस्जिद है मेरे मौसिन मुझे आखरी बार अपने हाथों पर उठाकर अल्ला के घर तक ले चलो आप लोग कौन है इन्हें क्या हुआ है अल्हाम सहब ये मेरा यार है जखमी होगा है रोजी सहर इसे रोजा कौन है जरूर, जरूर! Oh! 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 Bismillah! Ah! Oh! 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 मेरे मौला, तेरा लाख लाख शुक्र, कि तूने मरने से पहले इतनी मौलत तो दी, कि मैं अपना रोजा खोल सकूँ. क्रेली, मेरे मालिक, मैं तेरे दर्बार में आ रहा हूँ, इस हकीर बंदे के गुनाहों को माफ करना। क्रेली, दादा, हम हर साल ईद पर गले मिलते रहें, लेकिन अब शाहिद कभी ना बिले। इसलिए मुझे आखरी बात, अपने गले से रहें, मैं, मैं, ताइम और रहें। लाह लाह इलिल्लाह आम्मद न्यसूर इल्लाह वेल्कम विरू वेल्कम, आज मैं बहुत खुश हूँ, क्योंके तुने मेरी जिंदगी की पहली और आखरी खुश्पूरी की है। आपकी इस ख्वाइश के नाम पर इनका सबसे अजीज दोस्त गड़्याली मारा गया। ओ, इस बात का मुझे अफसोस है। यह रहे पूरे पचास लाग और इसके साथ तुमारा हमारा सौदा भी खत्म। और इसके साथ यह भी भूल जाना के तुने कभी हमारे साथ एक कैदी का सौदा किया था। वीरों को सौदेबाजी समझाने का कोशिश मत करना। समझ गये। तुमारा कैदी बिछली सीट पर है। क्या हुआ। क्या हुआ। रोक्या यह भगली। भाया। अरे। भाया। क्या बात किया मझे बताना। कोई मेरे पिताजी को मार देना चाहता है। कोई उनके जान का दुश्मन बना है। मारे पिताजी। तुमने पहले तो कभी जिक्र नहीं किया। वो जेल में थे। उनके दुश्मन उन्हें मारने के लिए उन्हें जैस उठा ले गए। यह देखिए। पिताजी पर इर्जाम था। कि उन्होंने अपने सेट, उनकी पत्मी और उनके बेटे की हत्या की है। अदालत में उन्हें उन्हें उमर खैद की सजा सुनाई। मगर उनकी दुश्मन उन्हें जान से मार देना चाहते है। लेकिन मैं जानती हूँ, मेरे पिताजी बेकुसूर है। मुख अभी किसी की हत्या नहीं कर सकते। तब ही से मुझे खानून से रफरत होगी। इसलिए उस रात मैंने आपको पुलिस से बचाया था। भाया, मेरे पिताजी बेकुसूर है। बेक्दम बेकुसूर है। हाँ? हाँ ! हाँ ! हुई! झाल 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 विरू, हमें ये तुम्हारी सौदेबादी समझ में नहीं आई ये रहे तुम्हारे पचास लाग सौदा खत्म मैंने अपने साथ ले जा रहा हूँ हा, ले जाना, मगर मुर्दा ये बेकसूर है, मैंने जिन्दा ही लेकर जाओंगा तुने अपनी जिन्दगी पर हमारी दुष्मनी लेकर बहुत बड़ी भूल की है वीरू बच्पन से लेकर आज तक दुष्मन ही मिले है यार तु एक ही मिला था वो भी साथ छोड़ गया वीरू से दुष्मनी आजमाने के जितने तरीके आते हैं आजमा लेना बहुत महंगे पढ़ेंगे बहुत महंगे पढ़ेंगे बहुत यह सब क्या हुआ कहां चिले गये थे आप कुछ नहीं दिखा मैं मैं तुम्हारे पिताजी को बचाने के लिग था मेरे पिताजी वो आपको कहां मिले आप उन्हें कैसे जानते हैं भीया दरसल तुम्हारे पिताजी को जिल से भगा कर लाने वाला मैं ही हूँ अच्छा तो वो तुम हो मेरे पिताजी के जान के दुश्मन तुम जिसे मैंने पुलिस से बचाया जिसकी मैंने एक भाई से बढ़कर सेवा की और तुमने क्यों किया ऐसा क्यों किया ऐसा क्यों किया मैं तुम्हे बताती हो रेखा वीरू ने ऐसा क्यों किया लेकिन इससे पहले तुम्हे एक बात जाननी होगी वीरू, तुम्हें मिलने से पहले एक पत्थर था, सिर्फ एक पत्थर, और इस पत्थर को फूल तुमने बनाया है, तुम ही ने इसमें प्यार का हैसास जगाया है, तुम्हारी प्यार की दुनिया में आने के बाद, वीरू जुरुम की दुनिया को भुला चुका था, लेकिन जब तुम्हारी शादी के लिए पचास लाख रुपए की जरूरत आ पड़ी तो अन्जाने में पीरू ने तुम्हारे बाप के दुश्मनों से सौधा कर लिया अब पचास लाख रुपए की जरूरत नहीं पड़ेगी मैंने सब को सुन लिया रिखा मेरे डैड़ी ने हमारे शादी के लिए तुम्हारे भाईया से पचास लाख रुपए की मांग की थी और तुमने ये बात में से छुपाय रखी अरे मैं तो अपने डैड़ी को एक देवता समझता था बगर वो खेर है साब अब आपको पचास लाख रुपयों के लिए और कोई जुम करने की जुरूद नहीं है मैं रिखास से मंदिर में भी शादी करने के लिए तैयार हूँ लेकिन पिताजी इस वक्त कहा है कैसी रे तू मेरी वज़ा से तुझे क्या क्या दुख नहीं सहने पड़े मुझे पाफ कर दे अजबत कही है पिताजी अजबत कही है पिताजी ये इनसान नहीं भगवान का भेजा हूआ अवतार है जो हमारी मदद करने के लिए जमेंग पर आया है देखे मैं कोई अफ्तार वाफ्तार नहीं हूँ आप ऐसी बाते करके वक्त सहया मत कीजिए भाई साब बिल्कुल ठीक क्या रहा है पुलीस भी आपके पीछे पड़ी हुई सिर्फ पुलीस ही नहीं महादेव और शाहदेव जैसे बेड़िये भी आप लोगों की तलाश में निकले हुए होंगे असली हत्यारे को पकड़ने के लिए और आपको बेखुसुर साबत करने के लिए ये जुरूर है कि आप हारा अक्रिकत खुल कर बताएं मेरी संदगी से जुड़ी तीन हत्याओं की कहानी आज से पांच साल पहले शुरू होती है उस दिन मैं नाइट ट्यूटी पर था अचानक पिस्टोल चलने की आवाज आते ही मैं वहाँ पहुचा मेरे सामने गैस कंपणी के मालिक जयदेव उनकी पत्मी और उनके बच्चे की लाश पड़ी थी किसी ने मेरे सर पर वार किया मैंने मुड़कर देखा तो जगराज हाथ में पिस्टोल लिए खड़ा था और उसके बाद मैं बेहोश हो गया और जब होश में आया तो सामने इंस्पेक्टर दिवा कर हाथ में हद कड़ी लिए ख़़ा था मैं आदालत में चीखता रहा चिलाता रहा पर मुझ बेकसूर की फर्याद किसी ने भी नहीं सुनी किसी ने भी नहीं सुनी इसका मतलब है उन तीनों हत्याओं के पीछे जगराज का हाथ है कि जब करूपकर उन्हींत है कि उड़ दो ईहां झालु कि अ जड़र डन्मुट कर देखिता कर दो अार वार घर हुई। कि अ जालु आए रूर सक्थर वार चातू कि अज़ देखिगा चाच जड़ एंधा टॉख एंधा दो जो टॉदा झाल ज़ीन तू बच्छा, तू यखा, मगर जब मारूँगा, मारूँगा मैं छक्का, मेरे तन्ये चक्कू है, बिच्छो को काटो तो बिच्छो मर जाए, नागन को छेरो तो नागन दर जाए, नागन को छेरो तो नागन दर जाए, मैं हूँ जहरीला बड़ा, मैं हूँ रंगीला बड़ा, मेरा तुस्रा मेरा प्यार, दोनों बड़े हतर ना, बिच्छो को काटो तो बिच्छो मर जाए, नागन को छेरो तो नागन दर जाए, बिच्छो को काटो तो बिच्छो मर जाए, कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अचैनल जचैनल में आप ऐस कज़ूर्द करें कर दो दहाँ करें के लधी सहलेखें数 मेन कर दूसरों और मुझे ये बता हतरमा मेरे कन्ये चक्कु आये बिच्छो को काटू तो बिच्छो मर जाये बिच्छो को काटू तो बिच्छो लर जाये नागन को छेडू तो नागन डर जाये नागन को छेडू तो नागन डर जाये मेरे कान में जुमके मेरी जाल में ठुमके बालो में है जजय निरी नैनों में है जजय निरी पानी को छुलो तो आहा संजाए सुल्पे बिखे रो तो ना संजाए मैं हूँ जहरीला बड़ा मैं हूँ रंगीला बड़ा मेरा गुसा मेरा ब्यार तोनों बड़े हतर मेरे कने चकुए बिच्छो को काटू तो बिच्छो मर जाए बिच्छो को काटू तो बिच्छो मर जाए नागन तर चेदू तो नागन दर जाए नागन को छेड़ो तो नागन दर जाए कर दो ख Southeast 8 टो करो कर kamu अ कर दो मां भुटना दो जो पो. कि वहां कर दो该 कर दो करो उपकपनी हैं कि मां झो बुझा क कि मां वो झादल कर्व मांव पका कि जुए हैं ये, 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 मेरा मुखला, स्वीच, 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 स्वीच मेरे कन्ये चक्कु है हट्ट पंकरो ला, हड़ो तुआ जब तक इस जग में पाप का राज है तब तक जगराज है आज से मेरे बबा मैं भी आप लोगों के साथ इस मिशन में शामल हूँ हमें ये जानकर खुशी हुई जगराज के तुम बंबई के डाउन होने के बावजूद हमारा साथ देने को तयार हो लेकिन मुझे बहुत दुख है मैंने मैंने तुम्हारे बड़े भाई जयदेव का नमक आया है और जब नमक का हक अदा करने का मौका आया तो तुमने इतना बड़ा मेशन उस सुवर वीरू को सोम दिया जो मेरी जिन्दीगी का सबसे बड़ा दुख्मन है जिसकी वज़े से बिजनस में मैंने हमेशा नुकसान ही नुकसान उठाया है ओ नो नो और वो भी पचास है इन दो मचलीयों को देख रहे हैं नो जगराज कैसे तडप रही है जाल में फसी हुई और अब ये तडप तडप कर जान दे देंगी और ऐसा ही कुछ हाल हम अपनी उन दो दुश्मनों का करना चाहते हैं ऐसा ही हाल करना चाहते हैं एक मिसाल मशूर है कि मचली को मचली के तेल से ही तनना चाहिए वीरू और चंदरकान जैसी मचलियों को तनने के लिए मैं जिस तेल का इस्तिमाल करने वाला हूँ ना उस तेल का नाम है मीना अरे हम साविता देख मैं जाविता साविता जाविता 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 समझाया इतना समझाया कि वीरू का पता बता बता दे बता दे बता दे बता दे मगर वह नहीं मानी इसलिए मेरे आदमियों को मजबूरन इसकी इस्त लूटनी पड़े मैंने कुछ नहीं किया क्यूंकि मुझ से तो कुछ समझ गई ना हाँ मैंने इसकी पीट में से सिर्फ थोड़ा सा खून बाहर निकाला क्यूंकि जो पैगाम तुम तक पहुंचाना था ना उसके लिए ना तो में पास पैन था और ना तो में पास आई थी कमी ये जो नहीं बेंस बाहर ना नचर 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 हीं चुर लेंगे से तो अ बिना ही भांडो, तुम लोगों की वज़े से, आज मेरी ना कट गई, वो छमक्छलो मीना, अपने कूले मटकाती हुई, तुम लोगों की बेवाकूफी की वज़े से, मेरे हाथ से निकल गई, हाई गुल सेट, क्या बात है, बहुत दिनों के बाद मुझे याद किया, करके एक दुश्मन की वज़े से, मुझे तुमारे पास आना पड़ा, घर का दुश्मन, मेरा बेटा, कहो तो, चक्कु चला दू, नए, नए, मैं मेरे पागल बेटी की प्रेमी का रेखा को खतम करने की बात कर रहा हूँ, आओ, मैं नहीं चाहता कि वो गरीब लड़की मेरे घर की बहु बने, तुम उस लड़की को किट्नेप कर लो, मैं तुम्हे मुझ मांगाई नाम दे दूँगा, तुम बिल्कुल फिकर मत करो, क्योंकि मेरे कन्ये, क्या, हाहा, इंस्पेक्टर दिवाकर जो पहुंचाता है बड़े घर, तुम चंदरकान की बेटी रेखा हो ना, जी, तुमने वीरू नाम के खतरनाग गुंडे के साथ मिलकर, अपने बाप को जेल से भगाया है, ये सब जूट है, सच और जूट का फैसला बड़े घर होगा, चलिए, झाल तुम्हारी बहन जिसे तु जूटे इल्जाम में ग्रिफतार करके लाया है रेखा कहा है मैं किसी रेखा को नहीं जानता लेकिन अच्छा हुआ तुम यहां आगए वीरु दादा तुम में से कोई भी मेरे पाट नहीं जानता पास आया तु तुम्हारे भेजे हावा में रूईक तरह उरते होए नदर आएंगी दुनिया में लाखो कमीने मरते हैं न तब कुछ तेरे जैसा कुट्टा दिवा कर पैदा होता है पानून के रक्षक होकर पापियों का साथ देते रहे शैतान के भढ़ुए तुसे तो वह भढ़ुए अच्छे हैं जो औरतों की कमाई खाते हैं और तो इस कुर्सी पर बैठ कर अपने देश अपने समाज के साथ का तारी करता रहा इस कुर्सी इस वर्दी के लाइक नहीं है जल्दी बता रहे का कहा है वरना मैं तेरे खुन किये के बोन न चोड़ दूँ था अब अबरतार किसी ने पीछा करने के कोशिश के रहे हट जाओ चल्द आउच चल्बता तेरा बाप चंदरकांत कहा है आगे से बताओंगी नहीं बताएगी न तो मैं नाराज हो जाओंगा सब्कुछ नी लगेगा चल्बता आरे बता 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 ना नहीं बताँगी। तो नहीं बताएगी। अरे मुवे, तू काह से आया है। विरु, शुवर कहिंके। तू अपने साथ विरु को भी लेके आया है। ये क्या लाएगा मुझे साले, मैं इसे लेकर आया। चोड़ृ दे वर्ना तेरी खोपडी उढाके रख दूँगा उधर तेरी गोली चलेगी, इधर मेरा चक्कूँ इसकी प्यारी प्यारी गर्दन पर चल जाएगा चल गॉली मार, मार, मार ना कैसे मारेगा, चल मुए, वो तमन्चा फैंक, फैंक मारने के लिए भी दम चाहिए दम, मुझे मारेगा, मुझे तमन्चा, चको, भांडो, मेरा थोबडा का देख रहे हो, पकलो वीरु को तेरो कहा से क्यों आ रहे हैं, इंस्पेक्टर धिवाकर, तू चल सबसे बड़े घर शैतान, तू उसी दिन मर गया था, ओ, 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 जिस दिन इस जग में जगराज पैदा हुआ था कितनी बार मैंने कहा तुझे वीरु कि मुझे दोस्ती कर ले, कर ले, कर ले, लेकर मुगा तू करता है नहीं है, अब जल्दी से बता दे तूने, चंदर कांद को कां चुपा रखा है। तो समाजता है मैं तुझे बता दूगा मैं जानता हूँ कि तु मुझे नहीं बताएगा इसलिए तु मैंने रेखा को यहां बुला रखा है अगर मेरी बेहन को कुछ हुआ तो मैं तुझे छोड़ूगा नहीं ओहुँआ बेहन और भाई इन दोनों में कितना प्यार अब खेल का मज़ा आएगा इन दोनों को एक साथ बांदो तु एन वान बांदो मुआ आए तु एन वान यह वीरू है वीरू जिसने सारी जिंदगी औरत को खेलोने की तरह इस्तमाल किया है इसना आज तक ना तो किसी को अपनी मा समझा है ना बेहन और आज इसकी जिंदगी में एक बेहन आ गई है सिस्टर पताओ वीरू इस लड़की के साथ बंद हुए तुमें कैसा लग रहा है जिसे तुम अपनी बेहन समझते हो बता ना वीरू तु भाई बेहन के प्यार को क्या समझेगा जिस भावान ने इस लाइक ही नहीं छोड़ा कि कोई तुझे भाई कह सके या बेहन कह सके बसकर वीरू बसकर तुने मेरी इसित को ललका रहा है अब तु जल्दी से मुझे चंदरकान का पता पता दे वरना मुझे गुसा आजाएगा I shall be angry Now I am angry Stop तेरा चोजी चाहे कर ले लेकिन मैं तुझे चंदरकान जी का पता नहीं बताऊंगा अच्छा ए छोड़ दो रेखा को मैं कुछ नहीं करूंगा मैं तो कुछ कर भी नहीं सकता करेंगे ये बिच्छू वीरू जरा सोचो जब ये काले काले प्यारे प्यारे बिच्छू तुमको टंक मारेंगे तुम मुझको कितना मजा आएगा नहीं जराज नहीं तुम कुछ मत करना मैं तुम्हें तब कुछ बता दूगे नहीं देखा तुम मैंसे कुछ नहीं बताओगे जगराज, अगर मैं तुम्हे अपने पिताची का पता बता दू, तो तुम मेरे भाया को छोड़ दो के ता नहीं, रेखा, रामजादे को कुछ नहीं बताना दिल तो नहीं करता लेकिन तू कहती है तो छोड़ येता हो इसको, तू पकड़ इसको सकी तु चल मेरे साथ, चल न, चल, जल्दी से बता दे, बताना इसे कुछ नहीं बताना, मेरे पिताची इस वक्त, महा काली के खंडर में भाई को बचाने के लिए इसने बाप को मरवा दिया, तू जाए या को वीरू, मेरा दिल तो नहीं करता है, लेकन मुझे तुझे मारना ही पड़ेगा हाई, मैं तुझे ऐसी मोत मारूंगा कि मनने के बाद तेरा बेजान जिस्म मेरे नाम से कांपेगा धोका सुनो, मैं इसको आनंद गैस एजनसी लेके जा रहा हूँ और तुम इसके बाप को माकाली के खंड़ से उठाकर वहें पर ले आना तुझको तो साप और बिच्चु काटेंगे मुवे, मुझे से दोस्ती नहीं की कर दोस्तु कर दोस्त की बाती है आओ कि अपापा का यह बेखुसूर है अगर यह बेखुसूर है तो क्या हुआ कशूर वार तो मैं हुआ अर्थ जानती नहीं मेरे कनने चक्कुए अरे कशी कर असता मुआ पंदूक मारना नहीं नहीं अरे सर्प मारना अधिया तुझे सापो ने खाया नहीं मैं मर गया तुम दोनों भूल कर रहो महादेब तुम्हारे भाई और भावी का कातल यह है तुम्हें मुझसे बचने के लिए जमेन बहुत चोटी पड़ेगी अपनी जबान से इकरार कर कि जायदेबर उसकी फैमिली के कातल तुम हो अईसा करना हत्यारा मैं नहीं पता हत्यारा कोई दूसरा है बखवास मत कर अगर तू हत्यारा नहीं तो फिर उनका खुन किस ने किया बताता हूं बताता हूं आज तक आप नकली सिलिंदर के अंदर असली सोना भरने का काला कारोबार करते रहें मगर पुलिस तो क्या आज तक आपके पाटनर जैदे को भी इसकी भनक नहीं हुई वह क्या दिमाग है मैं नहीं जानता था कि मेरे पाटनर होकर कंपनी के आड में तुम ऐसे गयर कानूनी काम करोगे तुमारी जैके यहां नहीं सलागों के पीछे है मैं भी पुलिच को फोन करता हूं जैदे नहीं जैदे जैदे तुम मेरे पुराने आदमी हो इन तीनों के खून पर किसी और का नाम लिख दो और इस राज को इस राज को तुमारे सीने के मगबरे में हमेशा के लिए दफन कर दो और उस राज को मैंने अपने सीने के मगबरे में दफन करके चंदर कांखो पुसा दिया पता है असलिक कातल तो गुल आनंद है गुल आनंद जो मेरे साथ गद्दारी करता है उसका यह हशर होता है चाहे वो मेरा बाप हो या अजीज दोस्त बादेव तुमारा भाई जैदेव उसकी पत्नी और बच्चे के हत्या मैंने ही की क्योंकि वे लोग यह राज जान गए थे कि मैं ग्यास कंपनी के आड में गैर कानूनी धंदा करता हूं और जो लोग मेरा राज जान जाते हैं उन्हें जान से हाथ धोना पड़ता है क्योंकि मेरे बाप ने मेरा नाम गुल आनंदा इसे ही नहीं रखा जो लोग मेरे साथ आनंद से पेश आते हैं उन्हें मैं गुल यहने गुलाब की खुश्बू देता हूं और जो लोग मेरे साथ क्रोच से पेश आते हैं, उन्हें मैं गुलाब की काटों की तरफ चुबने पर मजबूर हो जाता हूँ आज तुम सब लोग मेरा राज जान चुके हो, इसलिए आज तुम सब को मरना होगा फिर तो आपको मुझे भी मारना होगा, क्योंकि मैं भी आपका राज जान चुका हूँ अमिर बेटे, मत कही अपनी गंदी जबान से मुझे बेटा, ये सुनकर मेरा सर शंप से जुका जा रहा है कि मैं एक खूनी का बेटा हूँ मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता था कि मेरा बाप एक खुनी है, एक देश द्रोई है अचले होता नहीं इधर कर दो ल依े खब दालक आसे होटori हैं, ल जञ ए वा खाता है, बुप है कि वह सब्के लब एकटर झालके के सब लाता ही, द्टेसे हैं, तू behöं कि मुझे है। तो बिन्ने, कुटे हैं तुम्हारे पार भी के कुछ नहीं चोड़े हुआ चकराचरा, तुम्हें मेरी बहन को मार डाला मे तो जसे नहीं उन्कि हाँ मेरी बहन हैं अज़ाँ करो दोड़े हाँ वहीं एम उन्मेन उन्मेन उन्में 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 प्रहाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो खेज़ू हरो शाण कर रेगे हैऊ कर दो, करता भालताए, भालताए! कर दो लो ए常नीं कर दो? उको कर दोए़ यहह रदाए, जो ए uto है आीन खपफ़र रू कर भाराच में कर दो गाराच बहार कया कर Best लुट जए लगने है विद्गा सबाचत आीन ते जगना से न अाराचत है हुए हुए! एचैंडे यक अ कुछिन य यदीर उवा है կदीर वै य यदीर रंए लग श кино इंडे लग गलाएब बाऑब अ कुछिन यदीर्ग वह झालाँ थाउ जदा यद। किया लुख वो, पुरता हुआ जाआ जारे दो, अबना हुआ झालार, अबना हुआ है, अबना हुआ है। करेंगे यहां से, वाटर टेंक बास करते हैं, नहीं भाई साब, उपर बहुत ज्यादा आग लगी है, आप अपनी जिन्दगी के साथ मत चाहिए, इसके सवाई कोई जारा नहीं है, यह आप में चाहिए, तो इसके कि मत कर रेखा मुझे कुछ नहीं होगा, अबर गज़े भाई साब, इको नहीं जोरूंगा, सबको मार डालूंगा, पानी, पानी, पानी? पानी, पानी? छोटे, तुम्हेरा सम्भालो, तलाश करके राता हूँ सम्भाल के जपरकाप जी जड़ सापनी है झाल झाल है के दृह झाल, चिरो, जकने करेची काने करे पांडिकंग कर सके जयला कर दो पाल पाल ईाओ औाओ उल्ड़ Kalau उन्ने उज़ oh नल्ड़े कँड़ झाल झाल इस दुनिया में जी नहीं सकता आदमी सिधा सादा इसलिए मैं बन गया विरू से विरू दादा इस दुनिया में जी नहीं सकता आदमी सिधा सादा इसलिए मैं बन गया वीरू से वीरू दादा इस दुनिया में जी नहीं सकता आदमी सिधा सादा झाल झाल